नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Growpunji में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे ट्राइडेंट लिमिटेड stock के बारे में, जिसकी प्राइस चल रही है 53.70 और कुछ दिनों से, कुछ मंथ से इस stock में कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। ना ही ट्राइडेंट लिमिटेड में कोई अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है और ना ही डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों वीडियो में हम जानेंगे कि हमें ट्राइडेंट लिमिटेड के stock में क्या करना चाहिए, क्या लॉन्ग टर्म के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए ट्राइडेंट लिमिटेड के stock को पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए, या फिर ट्राइडेंट लिमिटेड में कब हमें एक अप ट्रेंड देखने को मिलेगा, इस बारे में जानेंगे। एंड सेकंड नंबर का जो stock है वो है VODAFONE IDEA लिमिटेड, जिसकी प्राइस चल रही है टेन रुपीज और इस stock में साढ़े चार परसेंट की पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है फ्राइडे के दिन। दोस्तों VODAFONE IDEA के stock में एक न्यूज है, इसलिए सबसे पहले उस न्यूज को जानेंगे और उस न्यूज का क्या इंपैक्ट देखने को मिल सकता है VODAFONE IDEA के stock में और इस stock में हमें क्या करना चाहिए ये भी जानेंगे। एंड थर्ड नंबर का जो stock है वो है yes bank, जिसकी प्राइस चल रही है 12.65 और इस stock ने भी फ्राइडे के दिन ढाई परसेंट से ज्यादा की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। दोस्तों ये तीनों stock के बारे में हम डिटेल में जानेंगे कि तीनों stock में हमें क्या करना चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए या फिर लॉन्ग टर्म के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। दोस्तों सबसे पहले VODAFONE IDEA लिमिटेड stock के बारे में जानेंगे, जिसकी प्राइस चल रही है 10.10 और इस stock ने फ्राइडे के दिन साढ़े चार परसेंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। और उसके बाद में हम yes bank और ट्राइडेंट लिमिटेड stock के बारे में जानेंगे। लेकिन दोस्तों ये तीनों stock के बारे में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और ऐसे ही स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स की न्यूज और स्टॉक्स की एनालिसिस करके मैं आपके लेके आता रहूं। और साथ ही दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको स्टॉक मार्केट रिलेटेड सभी न्यूज हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी और साथ ही शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक्स भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट में सेफ साइड एक अच्छा प्रॉफिट निकालना चाहते हैं प्रिंसिपल को सेफ रख के, तो नीचे दिए गए नंबर पर मैसेज करें, जहां मैं और मेरी टीम आपकी हेल्प करेंगे स्टॉक मार्केट में इक्विटी डेरिवेटिव में प्रॉफिट कैसे करें, कैसे आप कंसिस्टेंट एक प्रॉफिट निकाल सकते हैं, इस बारे में आपको बताएंगे और आपको free of cost every service मिलेगी। दोस्तों VODAFONE IDEA में जो न्यूज है वो न्यूज ये है कि VODAFONE IDEA में जो न्यूज आई थी 4500 करोड़ का फंड रेज करने की, उसको अप्रूवल मिल चुका था। अप्रूवल मिलने के बाद में दोस्तों VODAFONE IDEA के stock में हमें साढ़े चार परसेंट का पॉजिटिव अपट्रेंड देखने को मिला है। दोस्तों अगर हम बात करें टेक्निकल की, तो टेक्निकली इस stock में हमें ऊपर की तरफ अपट्रेंड देखने को मिल सकता है, लेकिन दोस्तों आप ये अपट्रेंड सोच के ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्ट ना करें और ना ही ये सोचे कि हमें प्रेजेंट में इसमें कोई अपट्रेंड देखने को मिलेगा। लेटेस्ट हमें वन वीक या फिर टू वीक के अंदर कोई बड़ा अपट्रेंड देखने को मिलेगा। अगर आप VODAFONE IDEA के stock में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर ऑलरेडी आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो दोस्तों आप क्लियर माइंड से रहिए, क्योंकि VODAFONE IDEA एक पेनी stock है और इस कंपनी पर बहुत ही ज्यादा डेप्ट है, जिसे क्लियर करने में पता नहीं कितना टाइम जाएगा। इसलिए आप मिनिमम अमाउंट इन्वेस्ट करें और एसएल के साथ इस stock में एंट्री ले। अगर VODAFONE IDEA stock में अप ट्रेंड आएगा, ऐसा नहीं है नहीं आएगा, आएगा, बट टाइम जाएगा। कितना टाइम जाएगा? हो सकता है टू ईयर, हो सकता है थ्री ईयर, हो सकता है पांच साल। तो दोस्तों आप क्लियर माइंड से इस stock में एंट्री ले कि आपको कम से कम पांच साल इस stock को होल्ड करके रखना है। आप किसी भी प्रकार के होप में ना रहे कि नेक्स्ट मंथ इस stock में एक, एक बड़ा मूवमेंट आ जाएगा, हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे। अगर आप इस stock में प्रॉफिट करना चाहते हैं, VODAFONE IDEA के stock में प्रॉफिट करना चाहते हैं, तो आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस stock में मिनिमम अमाउंट इन्वेस्ट करें, ज्यादा अमाउंट का रिस्क ना ले, क्योंकि कंपनी के ऊपर बहुत ही ज्यादा डेप्ट है। न्यूज आई थी 4500 करोड़ का फंड रेज करने की, जिसकी वजह से हमें इस stock में साढ़े चार परसेंट का पॉजिटिव अप ट्रेंड देखने को मिला है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट stock की, जो है ट्राइडेंट लिमिटेड, जिसमें कुछ टाइम से कंटिन्यू कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। stock सिर्फ और सिर्फ एक ही रेंज में घूम रहा है। मैं आपको दिखा देता हूं डेली पर, आप देख सकते हैं इसी रेंज में सिर्फ और सिर्फ ट्राइडेंट लिमिटेड घूम रहा है। ना ही इस stock में कोई बड़ा डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है और ना ही कोई अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों हम वीडियो में जानेंगे कि इस stock में हमें कौन सा ट्रेंड देखने को मिल सकता है, पॉजिटिव अप ट्रेंड देखने को मिलेगा या फिर निगेटिव अप ट्रेंड देखने को मिलेगा। दोस्तों सबसे पहले हम इसे मंथली पर देखेंगे। मंथली पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ट्राइडेंट लिमिटेड ने मंथली पर फाइव ईएमए को टच करके उसके ऊपर ही क्लोजिंग दी है। यानी कि दोस्तों जब तक ट्राइडेंट लिमिटेड फाइव ईएमए के नीचे क्लोजिंग नहीं देगा, यानी कि 48 और 47 के नीचे क्लोजिंग नहीं देगा, तब तक हमें ट्राइडेंट लिमिटेड में नीचे की तरफ बड़ा डाउनफॉल देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि आप इस stock में एंट्री ले सकते हैं। और इस stock में जो इस टाइम पर कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है उसका रीजन क्या है कि दोस्तों आप देख सकते हैं ट्राइडेंट लिमिटेड में जो इतना बड़ा अप ट्रेंड आया है, कंटिन्यू डेली पर भी आपको दिखा देता हूं, इसमें जो अप ट्रेंड आया है और किसी भी stock में एक बड़े अप ट्रेंड के बाद में उस stock में कुछ मंथ के लिए या फिर कुछ वीक के लिए एक कंसोलिडेशन देखने को मिलता है, जो इस टाइम पर ट्राइडेंट लिमिटेड के stock में देखने को मिल रहा है। तो आप इस stock में न्यू एंट्री भी ले सकते हैं और होल्ड करके भी चल सकते हैं। बस कंडीशन क्या है कि आपको इस stock में 45 का एसएल मेंटेन करना है। अगर आप इस stock में न्यू एंट्री ले रहे हैं शॉर्ट टर्म के लिए या फिर लॉन्ग टर्म के लिए, तो दोस्तों आपको कंपलसरी 45 का एसएल मेंटेन करना है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट stock की, जो है yes bank लिमिटेड, जिसकी प्राइस चल रही है 12.65 और इस stock ने फ्राइडे के दिन ढाई परसेंट से ज्यादा की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। दोस्तों yes bank में भी हमें कंटिन्यू डाउन ट्रेंड देखने को मिला है और कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं कि 2021 सितंबर अक्टूबर से yes bank में हमें सिर्फ और सिर्फ इसी रेंज में घूमता हुआ दिखाई दिया है।
जब तक yes bank पंद्रह रुपए के ऊपर क्लोजिंग नहीं देगा तब तक दोस्तों yes bank में हमें ऊपर की तरफ बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन इस टाइम पर जो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है वो क्या है कि दोस्तों yes bank यहाँ से एक रिवर्सल ले रहा है, अपने सपोर्ट से रिवर्सल ले रहा है। यानी कि अगर आप इस टाइम पर 12.65 या फिर 12.70 की प्राइस में भी yes bank का stock लेते हैं तो दोस्तों आपका शॉर्ट टर्म का एसएल बहुत छोटा हो जाएगा, बारह रुपए का आपका एसएल रहेगा, रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आपका काफी अच्छा बन जाएगा। आप बारह रुपए का एसएल मेंटेन करके शॉर्ट टर्म के लिए yes bank के stock को ले सकते हैं। अगर आप इस stock को लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हैं तो दोस्तों आपको जो एसएल मेंटेन करना है वो मेंटेन करना है साढ़े दस रुपए का, जो बहुत टाइम पहले आया था, कंसोलिडेट हुआ था और उसके बाद में काफी अच्छा अपट्रेंड देखने को मिला था। आप इस stock को लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हैं तो साढ़े दस रुपए का एसएल मेंटेन करें और इस stock में एंट्री ले सकते हैं। दोस्तों शॉर्ट टर्म का मतलब ये नहीं है कि नेक्स्ट वन वीक या टू वीक के अंदर हमें इस stock में कोई बड़ा अपट्रेंड देखने को मिलेगा। आपको मैक्सिमम थ्री मंथ या सिक्स मंथ इस stock को होल्ड करना पड़ सकता है। आप थ्री मंथ और सिक्स मंथ के इंटेंशन से इस stock में एंट्री ले सकते हैं। वॉल्यूम बड़ा इंक्रीज नहीं हुआ है, एक अपट्रेंड देखने को मिला है, अपने सपोर्ट से रिवर्सल देखने को मिला है, तो आप इस बेसिस पर इस stock में एंट्री ले सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।